गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. मैं बात करूंगा rectal bleeding के बारे में कि rectal bleeding किसे कहते हैं, इन rectal bleeding कैसी होती है। जब हम rectal bleeding की मेडिकल मीनिंग की बात करते हैं, इसे कहते हैं हेमेटोकेजिया। हेमेटोकेजिया का मतलब है कि लैट्रिन के रास्ते से रेड ब्लड का पास होना। तो अगर रेड ब्लड पास हो रहा है लैट्रिन के रास्ते से तो उसको हेमेटोकेजिया कहा जाता है। ये इस तरह का जो ब्लड है वो लैट्रिन में मिक्स हो सकता है या सेपरेट हो सकता है। बाई एंड लार्ज इसे सेपरेट ज्यादा देखा जाता है, मिक्स कम देखा जाता है। ये ड्रॉप्स में हो सकता है, जेट में हो सकता है, ये कभी-कभी क्लॉट्स के रूप में आता है। ये देखिए, जो रेक्टम का जहां तक सवाल है, जो लैट्रिन का रास्ता है इसे तो कहते हैं एनस, जो रेक्टम है उसके ऊपर होता है। इसको rectal bleeding इसीलिए कहा जाता है क्योंकि रेक्टम इमीडिएटली एनस के ऊपर की तरफ होता है। जब भी लैट्रिन के रास्ते से ब्लड आता है, इट इज नॉट नेसेसरी कि ये रेक्टम से आ रहा हो। बहुत सारे दूसरे एरियाज हैं जहां से ये ब्लड आ सकता है, लेकिन इसे rectal bleeding का एक टर्मिनोलॉजी में rectal bleeding कहा जाता है। नाउ कितना सीवियर हो सकती है ये ब्लीडिंग? जो सीवियरिटी है ब्लीडिंग की या अमाउंट है वो वेरी कर सकती है, जो स्पीड है वो वेरी कर सकती है। बट बाय एंड लार्ज जो मोस्ट एपिसोड्स होते हैं, साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि वो अपने आप ही बंद हो जाते हैं। मोस्ट पेशेंट्स का ऐसा ऑब्जर्वेशन है कि जो ब्लड आता है वो कुछ ड्रॉप्स में आता है, अपने आप ही बंद हो जाता है। लैट्रिन के पहले भी आ सकता है, लैट्रिन के बाद भी आ सकता है। कुछ पेशेंट्स ऑब्जर्व करते हैं कि जो ब्लड है वो वास्तव में जब वो वाइप करते हैं तो टिश्यू पेपर पर दिखाई देता है। कभी-कभार पेशेंट्स का ऑब्जर्वेशन है कि जो हेमेटोकेजिया है उसमें जो ब्लड आता है वो बिल्कुल पिचकारी में आता है या जेट के फॉर्म में आता है। तो दीज आर फ्यू ऑब्जर्वेशंस जो पेशेंट्स के ऑब्जर्वेशंस हैं। नाउ अगर हम ध्यान से देखें तो जो ब्लीडिंग होगी या rectal bleeding होगी वो तीन कैटेगरी में होगी। Number one is the mild rectal bleeding या थोड़ी rectal bleeding है। Second one is the moderate rectal bleeding जो ज्यादा है, और third one is the severe rectal bleeding. Severe rectal bleeding is a very risky factor. Now mild rectal bleeding को ध्यान से देखिए। जो माइल्ड rectal bleeding है, मैंने जैसी बात की कि थोड़ा सा ब्लड पास होता है, इसमें अर्जेंट इन्वेस्टिगेशन का ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं माना जाता है। ये जो पेशेंट्स हैं या इनको ओपीडी के बेस पर पूरा ट्रीट किया जा सकता है, इसमें किसी भी उस पर हॉस्पिटल में एडमिशन के रिक्वायरमेंट नहीं आता है। इस तरह की सिचुएशन में ब्लड ट्रांसफ्यूजन का रिक्वायरमेंट नहीं आता है, इन चीजों का रिक्वायरमेंट नहीं है। इन्हें सिर्फ ओपीडी बेस पर इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है और ट्रीट किया जा सकता है। यह बात जरूर है कि हमें इन्वेस्टिगेट करके यह क्लियर करना पड़ता है कि ब्लड आने का सोर्स क्या है, ब्लड कहां से आया। लेकिन जो माइल्ड rectal bleeding है वो इन्वेस्टिगेशन अर्जेंट नहीं मांगती, हॉस्पिटलाइजेशन नहीं मांगती एंड ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं मांगती। इसको सिर्फ ओपीडी बेस पर ट्रीट किया जा सकता है। जब हम मॉडरेट ब्लीडिंग की बात करते हैं, इसका मतलब यह है कि लेट्रिन के रास्ते से large amount of bright red या मेरून कलर का ब्लड है वो पास हो रहा है। ये इस तरह का जो ब्लड है वो लेट्रिन में मिक्स होकर आ रहा है एंड अमाउंट काफी सिग्निफिकेंट है। इसके अलावा जो ब्लड के क्लॉट्स भी हो सकते हैं, क्लॉट्स नहीं भी हो सकते हैं, ये मॉडरेट ब्लीडिंग की कैटेगरी में आती है। इसके अलावा the third one is the severe bleeding, जिसमें एक लार्ज अमाउंट ऑफ ब्लड आ रहा है। जो ब्लड है वो बहुत लार्ज अमाउंट है, जो सिंगल एपिसोड में कि एक बार आप गए और आधा लीटर जो है ब्लड निकल गया, या मल्टीपल एपिसोड्स हो सकते हैं स्मॉलर अमाउंट्स के, हर बार 100-100 ग्राम का है लेकिन हर 30-30 मिनट में आपको ब्लड पास हो रहा है। तो ये मॉडरेट एंड जो सीवियर ब्लीडिंग है, these are the risky areas. अगर मॉडरेट ब्लीडिंग है या सीवियर ब्लीडिंग है तो उसका जो इफेक्ट है वो बॉडी पर तुरंत ही दिखाई देने लगेगा। जो सिम्टम्स आएंगे उनको ध्यान देने की जरूरत है। जो सिम्टम्स आएंगे वो इसलिए आएंगे क्योंकि बॉडी के अंदर जो ब्लड है उसकी सडनली जो अमाउंट है वो कम हो रही है। अगर ब्लड की मात्रा डिप्लीट होगी तो अचानक से काफी वीकनेस महसूस होने लगेगी, डिजीनेस महसूस होने लगी, चक्कर आने लगेंगे, एक फेंटिंग आने का डर रहेगा। अगर सडनली जो है ब्लड लॉस हुआ तो बीपी इतना कम हो जाएगा कि फेंटिंग होने लगी। जो ब्लड प्रेशर मॉनिटर किया जाएगा तो आपका सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक दोनों के दोनों ब्लड प्रेशर नीचे आ जाएंगे। अगर नोच-, दोनों के दोनों ब्लड प्रेशर नीचे आए तो ऐसा होगा कि आप लेटे हुए हैं तब तो ठीक, जैसे ही उठ, उठ के बैठेंगे तो ऐसा चक्कर आने लगेगा या वर्टाइगो होगा। ये इसे कहते हैं ऑर्थोस्टेटिक हाइपोटेंशन। तो इस तरह के सिम्टम्स अगर आ रहे हैं, इसका मतलब यह है कि ब्लड का जो अमाउंट है वो काफी ज्यादा लॉस हो गई है एंड इसे सीरियस इशू है। एट टाइम्स जो ब्लीडिंग है वो इतनी ज्यादा होती है कि आपकी बॉडी के अंदर ब्लड की कमी हो जाती है, तो हाइपोवॉल्यूमिक शॉक डेवलप हो जाता है। जो शॉक डेवलप होगा तो बीपी एकदम नीचे की तरफ जाएगा। अगर ऐसी सिचुएशन है, इसका मतलब यह है कि अर्जेंट हॉस्पिटलाइजेशन चाहिए। जो Emergency एडमिशन है वो अर्जेंट हो जाता है। आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन का रिक्वायरमेंट है, अर्ली इवेल्युएशन की जरूरत है कि ये ब्लीडिंग कहां से हो रही है, किस एरिया से हो रही है, इन क्या कारण है इसके होने का। क्योंकि अगर ये दवाइयों से नहीं कंट्रोल हो रही है तो इट्स क्वाइट पॉसिबल कि कुछ इंटरवेंशंस की जरूरत पड़े, जो कि एंडोस्कोपिक इंटरवेंशंस हो सकते हैं, और उनसे नहीं अगर कंट्रोल होते हैं तो कभी-कभी जो रेडियोलॉजी के थ्रू उसके चलते आई मीन एंजियोग्राफी करके इंटरवेंशंस करने पड़ते हैं, और फिर भी कंट्रोल नहीं होती है तो कभी सर्जिकल इंटरवेंशन की भी जरूरत पड़ती है। तो अगर ब्लीडिंग मॉडरेट है, सीवियर है एंड शॉक डेवलप हो रहा है तो अर्जेंट हॉस्पिटलाइजेशन की जरूरत है। तो जब हम rectal bleeding की बात करते हैं तो ब्लीडिंग जो लेट्रिन के रास्ते से हो रही है, लेकिन rectal bleeding ये इंडिकेट नहीं करती है कि जो भी प्रॉब्लम है वो रेक्टम में ही है। जो rectal bleeding is a term जो हिमेटोकेजिया भी कही जाती है, जिसमें ब्लड लैट्रिन में मिक्स भी आ सकता है, सेपरेट भी आ सकता है, बट यूजुअली जो ब्लड आता है वो ब्राइट रेड है। लेकिन जो सोर्स है वो जरूरी नहीं है कि रेक्टम में हो, सोर्स जो है ना कोलन में कहीं भी दूसरे एरियाज में हो सकता है। जब हम बात करते हैं माइल्ड ब्लीडिंग की, वो ओपीडी बेस पे ट्रीट हो जाती है।
आउटडोर के बेस पर ट्रीट हो जाती है। लेकिन अगर जो ब्लीडिंग है वो मॉडरेट है, सीवियर है और ब्लड का वॉल्यूम नीचे की तरफ जा रहा है तो हॉस्पिटल की जरूरत है, अर्जेंट इन्वेस्टिगेशंस की जरूरत है और अगर नहीं कंट्रोल हो रही है तो इंटरवेंशन की जरूरत पड़ती है। अगर आप समझते हैं कि rectal bleeding के इस एंगल को समझने में यह वीडियो हेल्प करता है तो जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from Gastro Liver Hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.